इंदौर में लगातार ठगी के नए तरीके अपनाए जाते रहे हैं। ऐसा ही इंदौर शहर में अलग अलग जगह पर बच्चों को गिरवी रख ठगी की वारदात देने वाले आरोपी को सदर बाजार से पुलिस ने गिरफ्तार किया है। आरोपी द्वारा बच्चों को गिरवी रख खरीदारी करता था और फरार हो जाता था। गौरतलब है कि पिछले दिनों चंदननगर थाना क्षेत्र में बच्चों को गिरवी रख ठगी की वारदात करने का मामला सामने आया था। चंदननगर पुलिस आरोपी की तलाश कर रही थी। इसी बीच आरोपी द्वारा सदर बाजार इलाके में बच्चों को गिरवी रख ठगी की वारदात को अंजाम दे दिया। दरअसल शबाना नामक महिला ने थाने पहुंचकर शिकायत दर्ज कराई थी कि कोई अज्ञात युवक अपने बच्चे को साथ लेकर मेरे कपड़ों की दुकान पर पहुंचा था, जहां उसने पंद्रह हजार से अधिक के कपड़े खरीदे और ये बोलकर गया कि मेरा बेटा यहाँ बैठा है, मैं कपड़े दिखाकर वापस आ रहा हूँ। जब आरोपी वापस नहीं लौटा तो उसने बच्चे से पूछा तो बच्चे द्वारा मना किया गया कि ये मेरे पापा नहीं है। ठगी का एहसास होने के बाद शबाना सीधे थाने पहुंची और उससे रिपोर्ट दर्ज कराई। पुलिस ने भी आसपास के सीसीटीवी फुटेज खंगाले और आरोपी तक पहुंच गई। देशराज आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया। वहीं थाना प्रभारी ने बताया कि आरोपी अलग-अलग थाना क्षेत्रों में इसी तरह की वारदात को अंजाम दे चुका है। इसी आरोपी द्वारा चंदननगर थाना क्षेत्र में भी बच्चा गिरवी वारदात को अंजाम दिया गया था। आरोपी अब तक लाखों रुपए की धोखाधड़ी कर चुका है। फिलहाल पुलिस आरोपी से और भी पूछताछ कर रही है, जिससे और भी अन्य मामले सामने होने के खुलासे होने की संभावना है।
ये इसमें नौ जनवरी की घटना है। एक शबाना पति नुसरत यहाँ पर जूना रिसाला में कपड़े का व्यवसाय करती हैं। तो वो रेडीमेड सूट वगैरह बेचती हैं। तो वहाँ पर एक व्यक्ति एक सात साल के बच्चे को लेकर के आया और आकर के उसने करीबन दस पंद्रह हज़ार रुपये के सूट पसंद किए और उसके बाद उस बच्चे को बिठा करके वहाँ से चला गया कि ये मेरा बेटा है, मैं अभी सूट वगैरह अपने परिवार वालों को दिखाने ले जा रहा हूँ। और उसके बाद लौट के नहीं आया तो महिला को तब पता लगा कि ये मैं ठगी का शिकार हो गई हूँ। उसने बच्चे से पूछा तो बच्चे ने बताया कि नहीं, ये मेरा पिता वगैरह कोई रिश्तेदार नहीं है। तो इस संबंध में पुलिस ने फुटेज वगैरह निकाले और फुटेज वगैरह निकाल करके जब पता किया तो पता लगा कि ये इरफान नाम का एक व्यक्ति है, ये छतरीपुरा में रहता है और इसी प्रकार के ये बच्चों को ले जा करके ये उनको बच्चों को गिरवी रख के वारदात करता है। तो इसने यहाँ पे तीन चार जगह वारदात की है। तो उसमें करीबन तीस पैंतीस हज़ार रुपये का माल अभी तक हम हमारे द्वारा बरामद किया जा चुका है। आरोपी को गिरफ्तार किया गया है और अभी आगे और भी पूछताछ जारी है।
सर और कहाँ कहाँ पर इसने इस तरह की वारदात की है सदर में इरफान
ये अभी तो तीन जगह का यहीं पता लगा हुआ है, एक बिस्ती मोहल्ले में और दो जगह जूना रिसाला में, और अभी इससे और पूछताछ कर रहे हैं। तो कहीं शहर में कहीं और जगह भी इसने कहीं वारदात की होगी तो उनका भी खुलासा किया जाएगा।
बच्चे को सर किस तरह से अगवा करता था ये?
ये बच्चे को लालच दे देता है कि कुछ दस बीस रुपए दूंगा मैं, कुछ खाने का सामान दूंगा, तो बच्चे हैं छोटे लालच में आ जाते हैं, तो उनको फिर दुकान पे बिठा करके इस प्रकार की ये वारदात करते हैं।